केंद्री कुरशी वाकिसान कल्यान मंत्री नरेंद्र सिंग तोमर इंदरू ग्वालिय चंबल अंचल के चुनावी दोरे पर हैं शुकरवार को केंद्री मंत्री तोमर ने शोपु जल के बडूदा के साथ ही शोपु नगर बे जन संपर्क महाभियान में हिस्सा लिया जहां बडूदा नगर परिशत के बाद एक से पंदुरा तक के भाजपार प्रतियाशू के समर्थन में जन संपर्क किया गया जहां बडूदा के बाज़ार में पैदल चल कर लोगों से संपर्क कर पार्षत प्रतियाशू के लिए वोट मांगे और बडूदा के बाद किंद्रिय मंत्री नरिंद्र सिंग्तोमा शोपुर भी पहुंचे जहां उन्होंने शोपु नगर पालिका परिश्वत में बाद एक स पतियाशियों के लिए वोट मांगे जन्रीय मंत्री ने बज़र्गों का भिनन दन कर उनका अशिरवाद लिया और साथी उनके रोट्षों में अपार जन सम्हूंब्रा किंद्रिय मंत्री रोडशों की डास्ते प्रसिद गणेश मंदर भी पहुंचे जहां उन्होंने माथाटे का पूजार चुना की गणेश जी का अशिरवाद लेने की बाद किंद्रिय मंत्री ने वोट मांगे ज्वारान कभी खुली जीप में तो कभ के अब लिए नेर्ण नेकरपली का चुनाब कि इसलिए अगर यहां पारशनों का चुनाब होता है तो मेरा ये प्राथिमित धर्म है कि मैं उनके लिए परिष्राम करूं उनके लिए बर्ट मांगों उनके लिए समरतन जूड़ाओं और इसलिए मैं आज पूरा दिन शोपूर में दिया हूँ और पड़ोदा में शोपूर में भी कारिक्रम संपन हुए लेकिन निश्यद रुप से मुझे जो दिखा उसके आदार पर मैं कह सकता हूँ कि भारतिय जनता पार्टी को अपार समर्थन दिखाई दे रहा है और भारती जनता पार्टी वहुमत के साथ बोर्ड बनाने में सफल होगी जहां तक निर्वली या आने लोगों का सबाल है तो और सारे बड़ी संख्या में लोग थे जिनको ये लगता था कि वो ठिकिक के उमीदवार है लेकिन सभी पार्टी के वरिष्ट नेताओं ने जाकर उनको आग्रे किया तो उन्होंने अपना नामंकन भी वापस ले लिया और आज वो सब पार्टी के कारिक्रमों में दिखाई भी दिये लगातार लगे भी रहे अपवाद सरूप कुछ यगे रहे जाती है तो सभावे ग्रूप से अब तो नामंकन हो गया है शचनी हो गई है सारा मामला हो गया है तो जिसके पास कमल नहीं है वो हमारा उमीदवार नहीं है और इसलिए भारधी जन्तापर्डी जिसके पास कमल है उसके पीषे पूरी तागत के साथ खड़ी है और हम सब लोग करचार कर रहे हैं और भार्दी अन्तापाड़ी जीते की अब भार बार इस तरीके के घटना सामने आ रही हैं जाय करवली हो या उद्यपुर हो देखें उद्यपुर के घटना बहुत ही लिंदनी हैं और उस घटना का अब एनाईय जाज कर रहा है इसलिए मुझे लगता है उस घटना पर बहुत ज़्यादा इस समय टिपड़ी करने की आवच्छता नहीं है लेकिन यह सच है कि कांग्रेस की कवर्मेंट जो राइस्थान में है उनकी पकड कानों विवस्ता पर पूरी तरह धेली पड़ गई है और इसके करण राइस्थान प्राब्लम से घुजर रहा है वहां कांग्रेस घुटवाजी से भी दरस्त है उसका खामयाजा भी राइस्थान के लोगों को बहुत ना पड़ रहा है मूंग मूंग को लेकर किसान अभी तक इन्दार कर रहे हैं मैस्पी तो बड़ रहा है